आप आपके लिए बहुत ही प्यारी सी और सुंदर सी लेडि शोक्स लेके आई हूं तो देखिए बहुत ही प्यारी सी हमारी यह सोक्स बनके आई है टू कलर में मैंने इसको बनाया है और 5 और 6 नंबर के साइज की मैंने इसको बनाया है देखिए कहीं पर भी आपको इसको नीचे साइड में कहीं भी आपको इसके अंदर जोएंट नजर नहीं आएगा बहुत ही फिनेसिंग के साथ पनी है और यहां से मैंने इसको उपर से बनाना शुरू किया है आप इसको किसी भी कलर में बना सकते हैं मैंने इन दो कलर में इसको बनाया है तो चलिए इसको बुनना शुरू करेंगे नोर्मल वर्धमान वाली वूली है मैंने और ये 10 नमबर की मैंने सलाएंगी है तो चलिए इसको बुनना शुरू करेंगे बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको इसको बनाना बताऊंगी स्टेप बाइ स्टेप बनाना बताऊंगी तो आप सोक्स बुनने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा तो चलिए बुनना शुरू करते हैं डिजाइन बनाने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चैनल पे नई है तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए वीडियो और डिजाइन पसंद आए तो प्लीज वीडियो को नाई को और सेर कीजिए तो चलिए इसको बुना शुरू करेंगे सबसे पहले हम इसके अंदर फंदे डालेंगे तो देखिए ऐसे डबल धागा करेंगे और ऐसे यहाँ पर एक नोट लगाएंगे ऐसे नोट लगा लेगे ऐसे नोट लगाएंगे और एक फंदा यहाँ पर हम बना लेगे ऐसे फंदा बनाएंगे तो एक फंदा हमने बुन लिया अब यह जो डबल धागा है इसको ऐसे अंगुठे के उपर से ऐसे करेंगे यहां से सलाई डालेंगे और सिंगल धागे को सलाई के उपर से ऐसे घुमाएंगे ऐसे डालेंगे फिर डबल को अंग उठे के उपर से घुमाएंगे यहां से सलाई डालेंगे और सिंगल को उपर से घुमाएंगे फिर इसको ऐसे खिंच लेंगे फिर double को ऐसे उठी के उपर से घुमाएंगे यहां से slide डालेंगे और फिर इसके उपर से ऐसे बनाएंगे ऐसे करेंगे ऐसे ही करते हुई हम इस soaks के अंदर 50 फंदे डालेंगे यानि 50 फंदे डालेंगे और 5 और 6 नंबर के size की बनाएंगे तो देखिए जैसे मैंने ये फंदे डाले हैं ऐसे ही आप 50 फंदे हम डाल लेंगे ऐसे ऐसे ही बनाएंगे डबल धागा ऐसे हम उठे के उपर से गुमाएंगे यहां से स्लाइड डालेंगे जैसे फंदा बुनते हैं ऐसे गुमाएंगे ऐसे डालेंगे तो इसी तरह से हम 50 फ पेसे फण्धे डाल के एक ल्टा और एक सीधहहे लखें सीधह नुफ्र है इसी तरह यहां बन जाएगा तो अब हम इसको आग्य बूर्णा शुरूख यहां पर मैने यह दस नमबर की सलाई लिये और अब देखिए यहां तक हमारा यह बन चुका है, बोर्डर हमने बना लिया है, अब यहां आगे यह हमने यहां पर 6 सलाई बुन नहीं, यानि 12 सलाई हम यहां पर उल्टे-उल्टे बनाएंगे, तो देखिए कैसे बनाएंगे, फर्स्ट रोह बोडर बनने के बाद यहां पर धागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे और इसको पूरी को उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे बनाएंगे सीधी तरफ से भी उल्टी बनाएंगे और बैक साइड से भी उल्टा ही बनाएंगे तो टोटल यहाँ पर हम 12 सलाईयां बना लेंगे 12 सलाईयां बना के फिर मैं आपको इसको बताऊंगी आगे कैसे करेंगे तो देखे परें 6 सलाईयां ये 6 धरियां हमारी बन के आ गई है 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 6 ही हमारी बैक साइड से हैं तो टोटल मैंने ये बोर्डर से उपर 12 सलाईयां बनाई है 12 सलाईयां बनाने के बाद अब हम इन फंदों को डिवाइड करेंगे तो टोटल मेरे पास यहाँ पर 50 फंदे हैं मैंने 50 फंदे बोर्डर में डाले थे 50 फंदे हैं तो इनको अब हम divide करेंगे, तो dेखें कैसे करेंगे, जो ये beach का पार्ट है, यहां तक अब हमारा ये बन गया है, यहां तक, अब ये beach का पार्ट जो बुनना है तो इसके लिए हम ये यहां पर 10 फंदे लेंगे, तो देखेंगे, दस फंदे बीच में रखेंगे, और दोनों इस साइड में तो देखिए कैसे करेंगे यह छे लाइने हमारे बन चुकी है अब यहां पर बनाएंगे तो यह 20 फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले, सत्रे, 18, 19, और 20, अब देखिए यहां पर 20 फंदे मैंने बुन लिये हैं, साथमी लाइन है हमारी यह नीचे छे धारिया बने हो ही है, साथमी धारी में 20 फंदे हमने बुन लिये, अब हम एक मार कर लेंगे, यहां पर पहचान फंदों की रखने के लिए तो यहां पर हम मार कर डाल द पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस फंदे बुनने के बाद फिर यहाँ पर हम ऐसे इसमें मारकर लगा लेंगे तो देखिए अब हमारे ये बीस फंदे यहाँ पर हैं दस फंदे यहाँ पर हैं और बीस फंदे हमारे दूसरी साइड यहाँ पर हैं अब यहाँ पर आप धहन दिजेगा यह हमारा 5 और 6 नमबर की साइज की सोक्स है अगर आप इसी डिजाइन में 4 नमबर अगर बनाएंगे तो आप यहाँ पर फंदे जैसे कम डालेंगे टोटल फंदों में इसे 4 नमबर की बनाएंगे तो यह फंदे भी कम रहेंगे तो यहाँ पर आप 10 की जंगे 8 फंदे रख लिजिएगा और साइड में बचे हुए फंदों को बोर्डर के डिवाइड करेंगे जब साइड में हाफ आफ फंदे कर लिजिएगा और अगर आप 7 नमबर में बुनना चाहते हैं तो सेम ऐसे ही बनाते जएगा जो यह लैं त्यास्थे आगे की थोड़ी से लंबी कर लेंगे तो यही से ही फंदे अब हम बुनेंगे नहीं, इनको ऐसे ही रख चूँँगे तो यही से ही हम टरन करेंगे यह मारकर हम पहचान के लिए लगाएंगे यहाँ पर 2-3 सलाई बनने के बाद तो यह अराम से अलग से नजर आएगा तो ऐसे ही इन 10 हुप को बनाएंगे ऐसे इन दस फंदों को ही हम बनाते जाएंगे नहीं कोई फंदा घटाएंगे नहीं बढ़ाएंगे यहीं से ही ट्रंड करेंगे फिर इसे से बनाएंगे ऐसे दस फंदे बार बार बुनते जाएंगे टोटल हम यहाँ पर दस फंदे जो बुनेंगे इसकी 20 लाइने बनाएंगे यानि 24 लाइना बनाके 40 लाइना बनाके सोरी complete करेंगे ऐसे यह हमारी जैसे अब यह 2 लाइने बन चुकी है 6 निचे थी 2 हमने यह बनाई 10 फंदों यह दस फंदों के साथ जब हम बनाएंगे ऐसे ही ऐसे बनाएंगे तो यह पारठ हमारा बन जाएगा यह 20 धारिया है टोटल 20 धारिया बनाएंगे यानि 40 सलया बना लेंगे फिर यहीं से ही ट्रंड करेंगे फिर ऐसे ही बनाएंगे तो देखे फ्रेंड्स अब इनहीं दस फं जब हम बनाएंगे ध्यान दिजेगा इस सलाई को हम यहीं पर छोड़ देंगे नीचे तीसरी सलाई हम ले लेंगे तो देखे जो फर्स्ट फंदा है इसको बगार बुना ऐसा ही उतारेंगे इसको बनाएंगे यहां से हमारी दोनों तरफ से चैन बनती आएंगे जो हम फंदे उठाएंगे तो बहुत ही असानी के साथ हमारे फंदे बन जाएंगे बना देंगे अब फिर हम दूसरी तरफ आएंगे तो इस मारकर को भी अब हम निकाल देंगे तो देखे जो फिर से फर्स्ट फंदा है इसको ऐसे ही स्लिप करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे औ और फिर से 10 पंदे बुन लेंगे ऐसे ही बुनते हुए हम यह बीच के 40 टोटल 40 सलाइया हम बनाएंगे तो हमारी 20 धरियां बनके आजाएंगे पिर यहीं से हिटरन करेंगे तो देखिये इस तरह से यह बीच-बीच का पारठ हम ऐसे बनाएंगे यह यह बीच बीच की बनाई तो जैसे मैंने यह बनाई हुई है ऐसे ही आप यह बीच लाइने बना लिए यानि 20 रोज धारिया ऐसे बन जाएंगे टोटल 40 तो इसको मैं बना लेती हूँ फिर मैं आपको बताऊंगे आगे कैसे करेंगे तो देखें वीच बाले पारट की मैंने लैंड को कमपलीट कर लिया टोटल मैंने 40 लाइया यह बनाई है बीच धरिया हमारी यह बन के आई है छेड़ धरिया हमारी नीचे थे 20 उपर बनी है तो टोटल 26 बन गई है बोर्डर से उपर यहां से यहां तक तो अब देखिए जो हमारे यहां पर 20 फंदे हैं जो हमने स्टार्टिंग में छोड़े थे 20 फंदे बुनके और आगे हमने यह 20 लाइन यह बनाई है तो यहां से हम हर एक यह चैन है जो इसके अंदर से एक एक फंदा उठाते हुए 20 फंदे हम उठा लेंगे तो देखे यहां से अब हम उनको ऐसे सलाई डालेंगे ऐसे फंदा बनाएंगे इस धागे के यहां पर एक नोट लगा देंगे ऐसे नोट लगाएंगे ताकि यह खुलेगा नहीं तो अब देखिए जो यह एक एक फंदा हम बगएर बुना दोनों तरफ से हमने बनाया था तो दोनों तरफ हमारी यह चैन सी किनारी ही बनके आ गई तो देखिए अब कैसे करेंगे तो हर एक चैन के अंदर से ऐसे फंदा उठाएंगे इसको नीचे की तरफ ऐसे इसी नीडल में लेंगे हम फंदे ऐसे यह ऐसे डाल लिए फिर आप देखिए यहां पर ध्यान से जो यह किनारी से बनी हुई है इसके आगे वाले इस धागे को उठाएंगे यहां से ऐसे दोनों को नहीं उठाएंगे एक के अंदर से सलाई हम ऐसे डाल लेंगे और फंदा बनाएंगे फिर से इस एक चैन के अंदर डालेंगे फंदा बनाएंगे तो चार फंदे हमने बुन लिए फिर से यहां से डालेंगे तो पांच बन गई हर एक चैन के अंदर से ये दो चैन के दो पार्ट से आपको दिखाई देंगे आगे वाले इस वाले पार्ट से फंदा बनाएंगे हर एक के अंदर से ऐसे फंदा बनाते जाएंगे इस तरह से हम फंदे उठा लेंगे सीधी तरब से और यहां तक हम टोटल 20 फंदे उठाएंगे तो दिखें यहां तक मैंने 20 फंदे उठा लिए 20 फंदे हमारे नीचे थे और 20 फंदे हमने जो यह बीच में बुना इसके अंदर से एक एक फंदा उठाते लिए तो आप देखें जो दागा कट किया हुआ है यहां पर इनको हम धागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे और उल्टा बुनेंगे इनको उल्टा बनाएंगे दस फंदे बीच के इनको उल्टा बुन लेंगे अगर आपके पास सर्कुलर नीडल है तो आप उसमें भी इसको बना सकते है तो देखें ये फंदे मैंने बूल लिए अब यहां पर हम इस पारट के फंदे उठाएंगे तो हमको तीसरी सलाई की जरूरत पड़ेगी अगर आपके पास सर्कुलर नीडल है तो आप उसके अंदर बनाएगे बहुत सी बहने ऐसी होते हैं जिनके पास सर्कुलर नीडल नहीं होती तो इसे लिए मैं इन तीन नीडल के साथ आपको बना के दिखाऊंगे इस सोक्स को मैंने सर्कुलर नीडल से बनाया है बहुत ही आसानी के साथ बन जाती है तो अब यहां से आगे जब हम फंदे उठाएंगे बीच वाले यह 10 फंदे हमने उल्टे बुले हैं यह फंदे हमने सीधे उठाए थे तो यहां से भी हम ऐसे ही फंदे 20 फंदे उठा लेंगे तो यह चैन का अपारट लेंगे ऐसे यहां से ऐसे और ऐसे फंदा बनाएंगे फिर एक चैन के अंदर से लेंगे फिर फंदा बनाएंगे हर एक चैन के अंदर से लेते जाएंगे तो ये 20 चैन हमारी बनी हुई है 20 ही हमारी धारिया है तो 20 फंदे हम उठा लेंगे बगैर बना फंदा हमने जब बनाया था ये बगैर बुनके ऐसे ही स्लिप किया थो इस वज़े से ही अब फंदे उठाने में आसानी रहेगी तो यहां से हर एक चैन के अंदर से ऐसे उठाईए ऐसे हैं ऐसे ही उठाते हुए यहां तक आप फंदे उठा लेजिए बीस फंदे टोटल बनेगे तो दिखें फ्रेंड्स यह बीस फंदे मैंने उठा लिये हैं अब जो आगे के फंदे हैं इन फंदों को हम उल्टा ही बुनेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और उल्टा बना लेगे बहुत ही आसान तरीके से इसको बनाएंगे इसको बिगनर्स भी आसानी से बुन लेंगे बहुत ही आसान डिजाइन है और बनने के बाद बहुत ही प्यारी सी लुक बन के आती है इसको आप लेडिज सोक्स कईए, लेडिज जुराब कईए, लेडिज शूज कईए, जुत्ती कईए, कुछ भी बोली आप इसको, बहुत ही प्यारा सा हमारा ये शूज बन के आएगा तो देखिए ये सभी फंदे मैंने बोल लिए तो अब देखिए अब हमारे पास यहां पर ध्यान दिजिएगा 20 फंदे हमारे ये थे, 20 हमने उठाई, 40 और 20 यहां थे, 20 उठाई, 40 ये और 40 ये, 80 और 10 फंदे हमारे पीच के टोटल अब हमारे पास 90 फंदे हैं तो अब यहां से हम अब ये देखिए जो ये डिजाइन डला हुआ है इस डिजाइन को अब हम स्टार्ट करेंगे तो यहां पर मैं अब बलेक कलर लगाँगे यहां से देखिए तो तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक, दो, तेन यहां से बलेक कलर लगाएंगे तीन फंदे बनाएंगे इस धागे को अंदर की तरफ दबाएंगे ताकि ये निकलेगा नहीं एक फंदे को स्लीप करेंगे फिर से इस धागे को दबाएंगे और तीन फंदे फिर से बनाएंगे एक दो तीन फिर से फंदा स्लिप करेंगे और फिर से तीन फंदे बनाएंगे एक दो तीन फिर से फंदा स्लिप करेंगे फिर से तीन फंदे बनाएंगे ये डिजाइन हमारा बैक साइड से बन के आएगा जब भी हम joint करेंगे second color को तो back side से करेंगे तो देखिए इसी तरह से हम बनाते जाएंगे तीन फंदे बनाएंगे एक slip करेंगे तीन बनाएंगे एक slip करेंगे ऐसे ही करते हुए हम चारों तरफ से ऐसे ही बनाते आएंगे हम यहां तक बना लेते हैं, फिर आगे आपको फिर बताएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे बनाएंगे, तो अब हम लास्ट में आ गए हैं, इस लाइके, तो देखिए, तीन फंदे हमने स्लिप किये, एक फंदा स्लिप किया, ऐसे हैं, यहां पर स्लिप देखिए दूसरी निडल पर आएंगे तो यहां से आगे 3 संदय बूल येहां से ऐसे 3 ये बनाएंगे कि दो तेंगी फिर से एक कर देक। करेंगे फिर से 3 फनदय बनाएंगे एक, दो, तेन, फिर से फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तेन, फिर से फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तेन, ये एक्स्ट्रा धागा है, जो हमने ज्वायंट कर लिया था, इसको हम यहां से कट करेंगे अब देखे तीन फंदे बनाई हैं एक सिलिप करेंगे फिप से तीन बनाएंगे एक सिलिप करेंगे ऐसे ही करते हुए यहां तक हम लाष्ट तक बुन लेंगे तो अब लाष्ट में आ गए है एक फंदा सिलिप किया तो लास्ट में अब हमारे पास यहाँ पर दो फंदे तो दो बुन लेंगे अब आ जाएंगे हम सीधी तरफ तो देखिए अब कैसे बनाएंगे जो फंदे बलेक के हैं उनको बलेक से उल्टा बनाएंगे इस फंदे को स्लिप कर लेंगे धागा अपनी तरफ यह फंदा बलेक धागा पीछे इसको slip करेंगे फिर धागा आगे अब ये तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो तीन फिर धागा पीछे करेंगे इस फंदे को फिर से slip करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर से तीन फंदे black बनाएंगे फिर धागा पिछे करेंगे फिर से इस फंदे को स्लिप करेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे अब ये तीन फंदे उल्टे बनाएंगे तो इसी तरह से बनाएंगे जो बलेक फंदे हुनको उल्टा बुल लेंगे और जो slip फंदा उसको धागा पीछे करते हुए slip करेंगे ऐसे ही करते हुए दोनों तरफ से हम complete कर देंगे यहां last तक तो इसी तरह से इस रोगों आप पूरा कीजिएगा तो अब देखिए यह slide complete हो चुकी है अब आ गई हम wrong side में तो दो सलाइया हमारी base color से आएंगी दो सलाइया हमारी second color से आएंगी तो दो सलाइया मैंने black color से बुन ली है अब जो यह तीन फंदों का design है यह यहां इस फंदे के उपर डलेगा तो देखिए कैसे करेंगे यह फंदा हमारा बीच में आएगा जब हम तीन फंदे उल्टे बनाएंगे इस color से बनाएंगे तो जो यह तीन फंदे black है इसके बीच वाले को हम slip करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे एक फंदा हम बनाएंगे अब ये तीन के बीच वाला फंदा सेंटर का इसको स्लिप करेंगे अब फिर तीन फंदे बनाएंगे तो ये स्लिप फंदा हमारा सेंटर में आ जाएगा जब हम उल्टे फंदे तीन बनाएंगे अब फिर इसको slip करेंगे, अब फिर तीन फंदे उल्टे बनाएगे, ऐसे हैं, फिर से इसको slip करेंगे, जो तीन फंदे ये black के हैं, इसके बीच वाले को slip करते जाएगे, डिजाइन अच्छे से अर्जेस्ट होता जाएगा, स्टार्टिंग में ही आप ध्यान रखेगा, फिर तो आगे, सेम ऐसे ही बुनते जाएगा, जैसे मैंने ये first row बनाएगे, इसको slip करेंगे, फिर से तीन फंदे उल्टे बनाएगे, तो इसी तरह से हम इस डिजाइन को डाल चार बार मैंने ये डिजाइन डाला है, देखे यहां पर, चार बार मैंने ये बलेक कलर से डिजाइन बनाया हुआ है, आप इसी तरह से चार बार ये कलर बना लिजे, दो सलाई, फिर से दो, फिर से दो, फिर से दो, आट सलाई हमारी बनेंगे, तब हमारी ये चार हमारे ये बन गई हैं बलेक वाले एक दो तीन चार ये डिजाइन हमारा कम्पलिट हो चुका है जैसे हमारा इस सोक्स में डला हुआ है अब हमने ये पारट बनाना है निच्ची वाला तो दिखे इसको कैसे बनाएंगे फंदों को हम डिवाइड करेंगे तो टोटल फंदे हमा 20 फंदे हमने यहां पर बुने 20 यहां पर बुने और 10 फंदे बीच वाले डिजाइन के तो टोटल 50 थे 20 फंदे हमने यहां से उठाई है और 20 फंदे यहां से उठाई है तो 40 फंदे हमने उठाई 50 हमारे निच्चे थे तो टोटल हमारे 90 फंदे वन गई अब हम इन फंदों क बाइंड ओफ करेंगे जो निच्चे का यह डिजाइन डालेंगे यह डिजाइन हम बारा फंदों में डालेंगे क्योंकि निच्चे से जो पैर का हिस्सा होता हो थोड़ा सा चोड़ा होता हो पर कि बजाए यहां से हम दो फंदे ज्यादा करेंगे यहां पर दस फंदे है यहा हमारी बैक साइड है यहां से अब हम इन फंदों को डिवाइड करेंगे तो कैसे करेंगे बारा फंदे बीच के रखेंगे टोटल 90 फंदे हैं 90 फंदे में से बारा फंदे गए तो 78 फंदे हमारे बच गए 39 यहां पर और यह 12 फंदे बीच में यहां आ जाएंगे तो देखें कैसे करेंगे यह हमारा बैक पारत है यहां से अब हम अपना यह ब्लैक कलर कट कर देंगे अब ब्लैक हमारा कंप्लिट हो चुका है यहां से कटेंगे और इस फंदे के साथ हम यहां पर नोट लगा देंगे ताकि नहीं ये लूज होगा और नहीं ये खुलेगा तो यहां से लगा के अब हम बलेक धागे को हटा देंगे तो देखिए अब यहां से बुनेंगे तो देखिए कैसे बुनेंगे 39 फंदे हम बुन लेंगे इसी कलर से बुनेंगे जो हमारा बेस कलर है एक फंदे हम बुन लेंगे ऐसे बुनते हुए 39 फंदे बुन लेजिए तो दिखे 39 फंदे मैंने बुन लिये हैं 49 फंदे बुने हैं अब यहाँ पर एक मारकर लगाएंगे तो ऐसे यहाँ पर मारकर लगा देंगे इसको पिछे की तरफ रखेंगे अब बारा फंदे बुनेंगे ये बारा फंदे बुनेंगे जो हमने निचे की तरफ ये बुनने है तो ये बारा फंदे हम बनाएंगे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारा फंदे ये बीच के हमने बुन लिये अब यहाँ पर फिर से मारकर लगाएंगे ऐसे अब यहीं से ही ट्रन करेंगे तो देखे 39 फंदे हमारे इस निडल पे हैं और 39 फंदे हमारे ये यहाँ पर हैं और मारकर के अंदर हमारे ये बारा फंदे हैं तो अब क्या करेंगे यहीं से ही ट्रन करेंगे यह आगे के फंदे हम बुनेंगे नहीं ऐसे ही रखेंगे अब यहीं से ट्रन करते हुए यहां पर यह बारा फंदे बुन लेंगे इसको उल्टा बुनेंगे ऐसे ही नहीं उतारेंगे इसको बुन के उतारेंगे तो ये बारा फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे तो देखिए ये टोटल बारा फंदे थे ये यहाँ पर मैंने ग्यारा फंदे बुन लिये हैं ये हमारा बारवा फंदा है मारकर से आगे ध्यान देजिएगा यहाँ पर धागा अपनी तरफ ही है एक फंदा ये बारवा फंदा लेंगे यहाँ पर डालेंगे मारकर को निकाल लेंगे इसी पर वापिस लेंगे और आगे से एक फंदा लेंगे 39 फंदे हैं तो ये फंदा लेंगे जहां से हमने फंदे कम करने है तो अब इस फंदे को फिर से बुनेंगे उल्टा फिर ग्यारा फंदे बुनेंगे ये मारकर है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और ग्यारा ये बारवा फंदा है और एक मारकर से आगे फंदा लेंगे इसको लेंगे मारकर को निकाल लेंगे और इस फंदे को वापिस इसी पे लेंगे एक फंदा आगे से दो का एक करेंगे उल्टा फंदा ऐसे फिर इस मारकर को यहीं पर ही मारकर को लगाएंगे फिर यहीं से ही ट्रन करेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को फिर से बनाएंगे अब देखिए यह हमारे पास 12 फंदे ही यह 12 ही चलते जाएंगे लाश्ट तक 12 फंदे हैं तो इसमें से हम 11 बुनेंगे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्यारा फिर यहाँ पर एक फंदा गटाएंगे यह बारमा फंदा है एक मारकर से इस साइड का फंदा लेंगे तो इसको डार लेंगे, मारकर को निकाल लेंगे, इसी निडल पर लेंगे, एक फंदा आगे से लेके और फिर दो का एक करेंगे यह 12 फंदे हमारे 12 ही चलते जाएंगे, इस साइड के फंदे हमारे घटते जाएंगे इस साइड के यहाँ पर एक फंदा, हर सलाई में एक फंदा यहाँ से घटेगा, एक यहाँ से घटेगा, यहाँ पर लेफ्ट की तरफ घटेगा, सीधी तरफ यहाँ पर बैक साइड में, तो दोनों तरफ से एक एक फंदा हम घटाते जाएंगे, जैसे देखिए यहाँ पर मै टापते हुए ऐसे आएंगे अब फिर इस मार्कर को लगा लीजिएगा फिर से 11 फंदे बुनेंगे टोटल 12 है इसमें से 11 फंदे बुनेंगे और 12 फंदे के साथ आगे से 11 फंदा लेके दो का एक उल्टा फंदा बनाएंगे बहुत ही असान तरीके की सोक्स है और बहुत ही जल्दी बन के आती है वूल भी इतनी जादा नहीं लगती यह 12 फंदा है अब इसको लेंगे मारकर को निकाल लेंगे इस फंदे को वापिस इसी पे लेंगे आगे से एक फंदा लेके और दो का एक करेंगे ऐसे फिर इस मारकर को यहीं पर लगाएंगे फिर यहीं से हिट रन करेंगे तो ऐसे ही करते हुए हम इसके जब यहां पर हमारे पास 6 फंदे बच जाएंगे और यहां पर 6 बच जाएंगे तब तक हम दोनों तरब से एक एक फंदा गटाते हुए इसके निचे वाले इस शोल को तो इसको बना लेता हुए फिर मैं आपको दिखाऊंगे साइविंगा तो दिखने इतने पारट को मैं ने बून ले एक एक पर लेकis 12 ही रहेंगे side से एक फंदा यहां से गटाएंगे एक यहां से घटाते हुए आए तो लास्ट में अब हमारे यहां पर 6 फंदे साइड है और छए पिस तो अब देखिए हम जैसे इसे अंदर हमने एडी की शेप बनाई है गुलाई में ऐसे ही बनाएंगे तो देखिए कैसे करेंगे यह यहां पर हैं और 6 फंदे ही हमारे लास्ट में इस डिजाइन वाले पारट के हैं तो देखिए यहां से अब यह 12 फंदे हैं टोटल बीच के तो इसमें से हम 10 फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और दस दस फंदे बुन लिए बारा में से दस बुन लिए दो बचेंगे दो फंदे ये लेंगे एक यहां से लेंगे अब यहां से फंदे घटेंगे बीच वाले तो यहां से दो लेंगे और एक आगे से लेंगे तीन का एक करेंगे ऐसे फिर यहीं से ही ट्रन करेंगे तो अब देखिए अब फिर यहाँ दो, चार, छे, आठ, दस, ग्यारा ग्यारा फंदे हैं लाश्ट के दो फंदे छोड़ेंगे यहाँ तक हम यह नो फंदे बुन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो अब यह लाश्ट के दो फंदे बच्चे हैं जो बीच वाले हैं के दो फंदे यह लेंगे एक आगे से तीन का एक करेंगे ऐसे हैं फिर यहीं से ही ट्रन करेंगे पहले हम एक फंदा यहाँ से लेते हैं और एक यहाँ से बीच के फंदे ऐसे ही रहेंगे अब बीच में से भी फंदा गटेगा और इस साइड से भी फंदा गटेगा लास्ट के दो फंदे रहने तक बीच वाले फंदों को फिर से बुनेंगे बहुत ही अच्छी से इड़े की सेफ बन के आएगी बहुत ही अच्छी फिटिंग बनेगी तो ये लास्ट के दो फंदे बचे हुए हैं दो ये लेंगे एक फंदा डिजाइन वाला लेंगे तो तीन फंदो का एक फंदा उल्टा बनाएंगे ऐसे फिर यहीं से टरन करेंगे अब फिर इनहीं फंदो को बनाएंगे ये दो फंदे रहने तक इन फंदो को बून लेंगे दो फंदे ये हैं एक यहां से लेंगे तीन फंदो का एक करेंगे तो यहां पर हमारे दो फंदे कम हो जाएंगे एक डिजाइन वाला कम होगा एक अंदर की तरप से कम होगा अब फिर यहीं से टरंड करेंगे तो फिर से ऐसे ही करेंगे लाश्ट के दो फंदे रहने तक बीच वाले फंदों को बुनेंगे अब यह दो फंदे बचे हुए हैं बीच के डिजाइन के दो यह लेंगे एक इस डिजाइन का तीन फंदे लेंगे तीन का एक करेंगे ऐसे फिर यहीं से टरंड करेंगे अब फिर ऐसे ही करेंगे लाश्ट के दो फंदे रहने तक बीच वाले फंदों को बुनेंगे दो तीन चार पांच अब यह दो फंदे हैं इन दो फंदों को लेंगे एक आगे डिजाइन में से तीन का एक करेंगे ऐसे फिर यहीं से ही टरंड करेंगे फिर से ये ऐसे ही बुनेंगे लास्ट के दो फंदे रहने तक इन फंदों को बुनेंगे फिर साइड का ऐसे ही करते हुए जो साइड के फंदे हैं सभी फंदे हम ऐसे ही बना लेंगे आप देखिए दो फंदे बीच में बचे हुए एक एक फंदा साइड में है तो ये दो फंदे लेंगे एक आगे से ऐसे तीन का एक करेंगे तो अब एक फंदा बीच में है यहीं से ही ट्रन करेंगे एक फंदा डिजाइन का है इनका दो का एक करेंगे ऐसे ऐसे हमारी ये शेप बनके आ जाएगे अब यहां से इस धागे को कट करेंगे इसके अंदर से निकालेंगे ऐसे ऐसे निकालेंगे टाइट करेंगे एक्स्ट्रा धागे को यहां से काट देंगे तो देखे अब हम इसको उल्टा करेंगे और अब इसकी सिलाई सिर्फ यह जो पिछे का हिस्सा है यहां से इसकी सिलाई करेंगे तो देखे अब इसकी सिलाई कैसे करेंगे ओपर की तरफ से इसको बना शीलते हुए आएंगे यहां सुई में धगा डालेंगे और यहां पर एक नोट लगा के इसको पका कर देंगे ऐसे अब आप किसी भी मेथर से इसको सील सकते हैं चोटे-चोटे टांके लगाते वे इसकी शिलाई कर लेंगे यहां तक इसकी शिलाई करेंगे तो देखे फ्रेंड शोक्स हमारी बन के तयार है बहुत ही अच्छी सी हमारी यहां से एड़े की शेप बन के आई है एकदम गोलाई के अंदर तो देखे मैंने आपको इसको step by step बनाना बताया है बहुत ही जल्दी से हमारी बन के आई हो और डिजाइन भी बहुत ही प्यारा सा बना है और फिटिंग भी बहुत ही अच्छी है पांच और छे नमबर के साइज की एकदम परफेक्ट शोक्स है सिरफ 50 ग्राम उन इसके अंद होगी है 50 ग्राम का एक गुला था उसके अंदर हमारी दोनों सोक्स बन के तयार हो गई है तो देखे फ्रैंड्स बहुत ही प्यारी सी हमारी ये सोक्स बन के आई है अगर आपको मेरी सोक्स पसंद आई हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो मेरी वीडियो पसंद आई हो त शेर कीजिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो और डिजाइन पसंद आए तो प्लेज वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको हुमारा ये डिजाइन कैसा लगा बहुत ही प्यारी सी बन के आई है औ मैंने आपको स्टेप बाई स्टेप बता है कमेंट सेक्षन में बताएगा कि आपको मेरा बताने का तरीका और मेरा डिजाइन कैसा लगा थेंग क्यूं